प्रियागराज जहां मंत्री सिद्धार नात के उपर मुंडेरा इस्ति चुनाव कारियाले पर हमले की घटना को लेकर एक टीवी चैनल पर खबर चली जिसके बाद काफी संसानी फायल गई थी मंत्री सिद्धार नात सिंग ने कहा कि ये बात सही है कि उनके एक यूवा पोईजन का हरे रंग का पैकर और उसमें सर्जिकल ब्लेड लेकर आया था वे उनकी और बड़ रहा था लेकिन उनके सुरक्षा कर्मियों ने दबोश लिया और पुलिस के हवाले कर दिया हाला की खुद के लिए किसी तरह की जान का कोई खत्रा नहीं बताया है आईए सुनाते हैं क्या कहना इस मामले पर सिद्धार नास सिंग कर और सुनाते हैं क्या कहा S.S.P. परियाग राजनी मेरा काम नहीं है कि साज़श है या पुलिस ही देखती है मगर यह जरू सच है कि जब मैं अपने केंडर कारयाले में था चुनावी के कारयाले में था तो एक वेक्ती ने मेरे सामने एक बगल में ही था और उसने एक पैकेट निकाला जिसके ओपर पॉईजन था हरा रंग का पैकेट था और उसके हाथ में एक चोटा सा चाकू भी था तो सर्जिकल ब्लेडी कह लीजे वो वो था और जब मैंने उसको दोनों को देखा तो मैंने उसको हाथ पकड़ा और मेरे फिर सेक्यूरिटी गार्ड ने भी उसको दबोचा अब उसके बाद क्या हुआ मैं नहीं कह सकता मैं स्वैम इधर आया हूं और पुलीस जो भी है वो ठीक ठाक जो समझेगे वो करेगे अब मदला किलाब आपने कारिवाई काफी कि दूसरी तरफ इस पूरे मामले पर सेस्पी परियाग राज ने खंडन करते हुए बयान जारी कर कहा कि हमले की खबर गलत है और ब्रहम फलाने वाली है और हमला करने वाल मंतरी जी के पास पहुचा था और क्या कुछ कहा सेस्पी परियाग राज ने और वक्ष के लोग भी अब हमलावर हुए हैं वह भी हम आपको सुनाते हैं पहले सुनाते हैं क्या कहा मंतरी परियाग राज ने प्रकरण हाना धूमन गंज जन्पत परियाग राज का है इसमें कटिपय मीडिया चैनलों तास्तों पे आज तक ने एक पट्टी चलाई जिसमें श्री शिद्धार्ट नासिंग जी पे हमले की बात कही गई जो की पूरी तरह गलत और भ्रह्म फैलाने वाली खबर है मौके पे आकर मेरे दोरा जांच की गई तो पाया गया कि एक 26 वरसी सिर्फिरा इवक हिमानशु दूबे जो जिला जौनपूर का रहने वाला है वो अपने आपको उन्ही का कारिकरता बता रहा है और यह सलफास की गोलियां लेकर वहाँ पहुंच गया था और बोल रहा था कि आपने मेरा काम नहीं किया है इसलिए मैं आत्मात्या कर लूँगा इस तरह की चीजें महां फैला रहा था ततकाल ही उसे पुलीस दोरा फिरासत में लेकर उसे पूछताश की जा रही है किसी भी प्रकार का कोई हमला नहीं हुआ है जो भी इस खबरे चली है या जो भी सभानिक कारवाई की जाएगी अब जाच का विशय है कि आखिर पूरा मामला क्या है अब कौन सच कह रहा है और कौन जूट यह जाच का विशय है मंगर दूसी तरफ अब राजनीती गर्मा गई है जहां साहर पच्छिमी के प्रतियासी वा संग कारकरता दिवेन परताप सि और टी आरपी के लिए पूरा खेल बताया है और हिमानशु दूवे के समर्थन में कहा कि वे खुद मंतरी सिद्धार्द नास से परेशान था वे आत्माहत्या करने वहां पाउचा था आईए सुनाते हैं क्या कुछ कहा है वहीं दिवेन परताप सिंग के साथ सपानेता ने के लिए बहुत से कारण हो सकते हैं SSP प्रियागरा के पास जूट बोलने का कोई कारण नहीं हो सकता हिमानसु दूबे की ID को मैंने आज देखा पूरा नीचे से उपर तक देखा लगातार वो सिद्धार्द नास सिंग का विरोध कर रहा है लगातार वो लिख रहा है कि मेर अपनी भीन में नहीं जाएगा और जैसा कि वीडियो मैंने जो ओरिजनल वीडियो है उसको देखा है तो उसमें वो अपने मुह में कुछ डालने का प्रियास कर रहा है ऐसे में अगर मंत्री जी यह कह रहे हैं तो बिलकुल जूट बोल रहे हैं और जूट बोलकर जो है और ऑपने प्रियास कर रहा है जिसके पीछे उसको लखनौं में धरने बैटना पड़ा इनके प्रियागराजिस जो अवास और कारिया ले के सामने उसको लात मारते हुए प्रियागराज की ace Salamate Ulla ने मंत्री सिद्दानाद पर सवाल खड़ा करते हुए का कि मंत्री जी जूट बोल रहे हैं भला परियाग राज S.S.P. क्यों जूट बोलेंगे मंत्री जी सारी चीज़ें T.R.P. के लिए कर रहे हैं क्या कुछ कहा है सपानेता सलामत उल्ला ने आईए वो भी सुनाते हैं आपको देखिए ये एक सरियन्त है और इसमें जो वेक्ती सिद्दातनाद से स्वायम खुद परिशान था सुसाइट करने के लिए आया और काफी दिनों से वो उनका विरोध कर रहा था तो कहीं ना कहीं सिद्दातनाद ने जो है उसको छूट दी पूरी खुली कि वो इस तरह से हरकत करे ताकि जो है मीडिया में इनकी टियार पी बढ़े और जनता के बीच में गलत मैसेज जाए गलत अफवा जाए और उसका खंडन भी मानी स्सपी सहाब ने किया है और मैं गलत ख़बर चलाने के लिए मैं कहीं ना कहीं एक चैनल को भी दोसी मानता हूं जिन्हों ने इस तरह की ख़बर चलाई और ये कोई नई बात नहीं है सिदातनाद के लिए सिदातनाथ हमेशा कोई ना कोई हरकत करते हैं कभी अतिक का नाम लेके तो कभी इस बच्चे को गलत तरीके से परतारिक करके जो है इस तरीके की खबर वो चलवा रहे है ये अपनी टीयार पी बढ़ाने का ये काम कर्रहे है ना कि कोई सही काम है उस बच्चे के लिए उसकी मदद करनी चाहिए वो बच्चा परतारित था इनसे जो है परेशान था और उसको इन्होंने मदद ना करके इस तरीके से अलगा दिया उसको फसा दिया यहां सेस्पी पर यार राज खंडल करना हैं और दूसे तरब यहीं कह रहे हैं कि इनको पर हमलावा कौन सच बोल रहे हैं और क्योंकि उनके साथ जो सुरच्चा कर्मी लगे रहते हैं पुलिस बल के जवान हैं उन्हें सारी बातों का संग्यान हैं उन्होंने सब देखा उनक को खबर की होगी इसी पर सेस्पी साथ ने लिया और मैं यहां के कप्तान का स्वागत करता हूं कि जिन्होंने इतनी सुद्वुद्धी दिखा के एक बड़ा बलवा होने के लिए होता होता रुग गया सिब उनके ही बयान से उनके खंडन से देश दुनिया की खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम्स न्यूस चानल को सब्क्राइब करें